कडाके की ठंड पड़ रही थी और सुभा के साथ बज रहे थे घर की छोटी बेटी रचना की शादी अभी अभी हुई थी दूलहन को विदा कर दिया गया था और सारे रिष्टेदार जिसे जहां जगा मिली वहीं परपसर कर पड़े हुए थे शादी की थकान थी इसलिए की दुबगी ही चाय की चुष्कियों के साथ आपस में बतिया रही थी जिने कल रात तक ठंड नहीं लग रही थी और बंठन कर इधर उधर गूम रही थी वो सारी लड़किया रजाई में घुसी हुई थी कोई देखकर पहचान नहीं सकता था कि रात को जो चमकते दमकते चेहरे थे वो ये ही लोग थे और दूसरी तरफ घर की दोनों बहुए करुणा और सावित्री दोड़ दोड़ कर सब की फरमाईशे पूरी कर रही थी किसी को चाय चाहिए थी तो किसी को गर्म पानी जो महराज घर में काम के लिए रखा था वो तो आठ वजे तक आएगा तब तक बहुओ की भाग भाग कर अच्छी खासी वर्जिश हो जाती सब को चाय देने के बाद दोनों अभी रसोई में पहुचकर चाय पीने बैठी ही थी कि पीछे पीछे सासु मा शिमला जी भी कपकपाती हुई रसोई में आई और बोली अरे तुम दोनों कहा चाय पीन reliable में बैठी हो अभी कुछ रिष्टदार रवाना होना शुरू कर देंगे उससे पहले उनके लिए शगून के लिप,… और मिठाई के डिब्बे तयार कर दो और हाँ یाद रखना कोई कमी ना रहे तीन तरह के डिब्बे तयार कर लेना, पिछली बार की तरह गलती मत करना, म कुछ पता तो है नहीं, बड़ी बहुत से पूछ लेना, उसने तुम्हारी शादी में भी काम किया था, तो उसको अच्छे से पता है, बस ला परवाही ना करे तो। कोठियार में पहुचकर वहा का ताला खोला और अंदर जाकर दर्वाजा लगा लिया, देखा तो वहां एक तरफ तीन तरह की साइज के कुछ मिठाई के खाली टिब्बे रखे हुए थे, करुना ने सावित्री से कहा, अरे सावित्री उधर दरी बिछा दे, तब तक मैं लड और मठ्री के बरतन लेकर आई, सावित्री बड़े उत्सहा के साथ करुना के पास आकर बैठ गई, और बोली, जी जी मुझे भी बताओ, कैसे क्या करना है, अरे बताती हूँ, बताती हूँ, फिक्र मत कर, पहले दो तिन डिब्बे पैक कर दूँ, ताकि तुझे समझ भी आ उसे चोटे डिब्बे में पांच लड़ू और पांच मठ्री, वहीं सबसे चोटे डिब्बे में दो लड़ू और गिंती की दो मठ्री रख दी, तीनों डिब्बों को तयार कर देने के बाद करुणा सावित्री से बोली, समझ में आया क्या करना है, हाँ जी जी यह तो पर फेशेज में नहीं आया कि ऐसा क्यो करना है ये डिबबे तो हलवाई से कहकर भी पैक कराई जा सकते थे, अरे मेरी बोली देवरानी हलवाई से कराई जा सकते हैं पर थोड़ा सा पैसा बचाने के चक्कर में अम्मा जी कराती नहीं, हाँ यह बात तो सही है, बहला कौन बह पर एक बात बताओ जी जी, अम्मा जी आपको लापरभा क्यों कहती है, जबकि मैं तो शुरू से देखती आई हूँ, आप हर काम बहुत ही तरीके से और समय पर करती हैं, और ये तीन तरह के डिबबे क्यों, देख, शादी में हर तरह के महमान आते हैं, कुछ खास होते हैं, और सिर्फ कुछ से वहवार निभाना होता है, उस हिसाब से ये तीन डिबबे तयार किये हैं, जैसे जो घर के खास रिष्टदार हैं, उन्हें ये बड़ा डिबबा दिया जाएगा, जो यार दोस्त हैं, उन्हें दूसरे वाला डिबबा दिया जाएगा, और जो कभी कबा नहीं अम्मा जी ने क्या कहा यही कि मैं लापरवा हूँ बस यही लापरवाही तो की थी मैंने जी जी ये क्या बोल रही हो और ऐसे काहें कि लापरवाही हो गई थी तुमसे सावीत्री ने मुह पर हात रखते हुए हैरानी से कहा तो करूना ने जवाब दिया पता है तेरी श अपनी मर्जी से एक बड़ा डिबबा मिठाई का दे दिया फिर जी जी अम्मा जी नाराज नहीं हुई नाराज मुझसे तीन चार दिन तक बात नहीं की थी मुझे और मेरे घर वालों को खूब को से जा रही थी मुझे और मेरे घर वालों को खूब को से जा रही थी पता नह नहीं ये सुसराल वाले बहु के माईके से आता हुआ बहुत अच्छा लगता है पर मिठाई का डिबत अकुने देना इन लोगों को बहुत सालता है उन तीन चार दिनों में अम्मा जी बहुत ही जिना दुश्वार किये हुए थी आकिर जब मैंने माफी मांगी तब जाकर शा ने सुनाती है खेर छोड़ो इन सब बातों को बटापट मिठाई के डिब्बे पैक कर लो नहीं तो अभी अम्मा जी चिल्लाते हुए आ जाएगी दोनों बहुवने मिलकर सभी मिठाई के डिब्बे तयार कर दिये अब धीरे धीरे सभी रिष्टदारों को विदाई और मि रखा था क्योंकि बड़ी बहु पर से तो उसका विश्वास उठ चका था अम्मा जी के माईके वालों के विदा होने के कुछ देर बाद करूना के माईके से उसके छोटे भाई और भाबी विदा होने के लिए अम्मा जी से इजाजत लेने आए तो अम्मा जी ने सावीतरी को छोटा डिब्बा मिठाई का देने के लिए इशारह किया लेकिन ये क्या सावीत्री तो उस डिब्बे की जगा एक बड़ा सा थेला उठा कर ले आई अम्मा जी ने देखा उस थेले में चार बड़े मिठाई के डिब्बे दोनों भाई और भावी के विदाई के कपड़े रखे हुए थे इससे पहले अम्मा जी कुछ कहती सावीत्री ने नारियन निकाला और उस पर 51 रुपे रखकर करुणा को पकड़ाते हुए बोली लो जी जी अपने भाईयों को तिलक करके विदा करो आपको अपने ससुराल के रीती रिवाज नहीं पता है क्या अम्मा जी के साथ रहकर भी आप कुछ सीखी नहीं आपने देखा नहीं अम्मा जी ने कैसे अपने माई के वालों को विदा किया है आखिर हमारे ससुराल वालों की भी इज़त है अम्मा जी गुसे से सावित्री को घूरे जा रही थी पर अभी तो और इश्दार बैठे थे उनके आगे वो कुछ ना कह पाई करुना अभी भी हैरानी से सावीत्री की तरफ देख रही थी और सावीत्री थी कि खुद की पीट थप थपाते हुए बोले जा रही थी अम्मा जी आप फिक्र ना करो जी जी अपने रिती रिवाज भूल गई तो क्या मैं अपने ससुराल की इज़त संभाल के रखूंगी मैं अपने ससुराल वालो की ना किसी के सामने कटने नहीं दूंगी और जी जी आप क्या देख रही हो जल्दी करो और भी काम है इतने में ससुर जी भी बोले अरे बड़ी बहु अब जल्दी अपने भाई भावी को विदा करो, उनकी भी ट्रेन का वक्त हो गया है ससुर्जी की बास सुनकर करूना ने तिलक कर अपने दोनों भाईयों और भावी को विदा किया अम्मा जी कुछ कह ही नहीं पाई, आकिर कहती कैसे, यहां तो छोटी बहु खुद अपनी पीट थपता पा रही थी साथ ही ससुर्जी भी छोटी बहु की समझदारी के कायल हो गए थे अम्मा जी के नाग पर गुस्सा तीन चार दिन तक जरूर रहा और मन ही मन कुड़ी रही थी कि कहां छोटी बहु से काम करवा लिया, पर जब देखा कि छोटी बहु इतनी बेशरम है कि साथ को मनाने की कोशिश भी नहीं कर रही, तो अपने आप ही चुप हो गई दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या छोटी बहु ने सही किया और अपनी साथ को सिखाने का ये तरीका, क्या उसका सही था अपने विचार हमें कमेंट करके जरूर बताएं और कहानी पसंद आई हो, तो कहानी को लाइक वे शेयर करना ना भूले धन्यवाद